जय हिंद, सभी सैनिकों तथा भूतपूर्व सैनिकों का स्वागत है आपके अपने भरोसेमंद यूट्यूब चैनल में। O R O P two arrears के इम्प्लीमेंटेशन में सरकार ने फिर चाल चल दी है। आज सुनवाई है सुप्रीम कोर्ट में। सरकार ने जो अर्जी दी थी एक्सटेंशन के लिए, उसे सरकार ने विड्रॉ नहीं किया है। हालांकि ओ आर ओ पी लागू कर दिया गया है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट में आज सुनवाई है। यदि फैसला सरकार के पक्ष में आता है तो ओ आर ओ पी टू के जो arrears है उसे इम्प्लीमेंट करने में, देने में देरी हो सकती है। और यदि फैसला एक सर्विसमैन के पक्ष में आता है तो यह आशा है कि जल्दी ही arrears को पे कर दिया जाएगा। अब इसमें एक्स ग्रुप और वाई ग्रुप दोनों को अलग-अलग करके नहीं बताया गया है। जो पीआईबी की रिपोर्ट आई थी, मैं आपको बता दूं कि जो एक्स ग्रुप और वाई ग्रुप है, इसमें इस दोनों ग्रुप का arrears का जो अमाउंट है वो लगभग सेम ही रहने वाला है। लेकिन जहां तक बेसिक pension की बात है तो उनकी एक्स ग्रुप वाले को जो बेसिक pension है उसमें बम्पर इजाफा होगा, काफ़ी बढ़ोतरी होगी। आगे मैं इसके बारे में कुछ और महत्वपूर्ण जानकारी आपको मैं दे दूं। सरकार ने जैसा कि तीन महीने का एक्सटेंशन मांगा था सुप्रीम कोर्ट से, और उस तीन महीने के एक्सटेंशन पूरा होने से पहले ही ओ आर ओ पी टू को लागू कर दिया गया, कैबिनेट को अप्रूव कर दिया गया, कैबिनेट अप्रूवल दे दिया गया। और आज जबकि सुनवाई है तो इसमें सरकार की कौन सी चाल हो सकती है कि उसने जब तीन महीने का एक्सटेंशन लिया और उसके पहले ही ओ आर ओ पी टू को इम्प्लीमेंट कर दिया। अब बात आकर अटकती है arrears के इम्प्लीमेंटेशन पर कि एरियर कब से पे करना शुरू करती है सरकार। हो न हो सरकार को arrears पे करने में कुछ देरी हो, इसलिए उन्होंने अपना सरकार के तरफ से जो एक्सटेंशन के लिए अर्जी जो सुप्रीम कोर्ट में दी गई थी उसे विड्रॉ नहीं किया गया और आज उसकी सुनवाई है। क्या सुनवाई होती है, इसके पहले मैं आपको इससे संबंधित कुछ और महत्वपूर्ण जानकारी दे दूं। आपको मैं बता दूं कि जैसा आप देख रहे हैं कि यह जो ओ आर ओ पी टू का जो फायदा है वो उन्हीं को मिलेगा। जैसा कि आप जानते हैं कि जो 30 जून 2000, ये जो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि इसका फायदा 30 जून 2022 तक ही एरियर बनाया गया है। आप जानते हैं कि जो arrears table है वो विथ इफेक्ट फ्रॉम जुलाई 30 जून 2022। आपको पता है कि जो arrears table बनी है उसमें 30 जून 2022 तक का ही arrears table बनाया गया है, इसके आगे का नहीं। अब देखिए, और दूसरी बात कि जो फायदा जो दिया गया है, जो 30 जून 2019 तक के जो रिटायरी हैं उन्हीं को इसका फायदा दिया जाएगा, इससे पहले के जो हैं उनको, इसके बाद के जो भी हैं उन्हें अभी इस ओ आर ओ पी टू में शामिल नहीं किया गया है, उन्हें अगले रिवीजन में शामिल किया जाएगा। तो सबसे मेन बात है कि आज कोर्ट का सुनवाई है सरकार का सुप्रीम कोर्ट में, और सरकार ने जैसा कि तीन महीने का एक्सटेंशन मांगा था उसकी आज सुनवाई होनी है। अब फैसला किसके पक्ष में आता है वो देखना है। आशा करता हूँ फैसला पेंशन भोगियों के पक्ष में ही आए तथा इन्हें इनका OROP का जो भी arrears है वो जल्दी ही मिल जाए। जय हिंद।